जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel BN Singh classes में। हम लोग जो आर्टिकल 32 के जो रिट्स पढ़ रहे थे, इसके पहले वाले जो दो रिट थे आ, आपका हेबस कॉर्पस और मैंडमस, इस पर हम लोग बात कर चुके हैं। आज हम लोग बात करेंगे Prohibition, प्रतिषेध और आपका एक है सॉरी हाँ सेरसरी, ठीक है, उत्प्रेषण। देखिए दोनों को हम लोग साथ साथ समझेंगे क्योंकि दोनों में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आ, समानता है और दोनों में डिफरेंस क्या है दोनों के बीच में, वो हम समझने की कोशिश करेंगे। तो इसलिए दोनों को हम लोग साथ में देखते हैं, Prohibition और सेरसरी, ठीक है। देखिए Prohibition इसका सीधा सीधा मतलब होता है टू फॉरबिड, यानी कि रोकना। किसी चीज़ को हम जब रोकते हैं, प्रतिषेध, Prohibition का मतलब होता है किसी चीज़ की मनाही, ठीक है, रोकना। और ये आपका याद रखिएगा कि जो Prohibition है ये इशू किया जाता है हायर कोर्ट के द्वारा, यानी कि जो उच्च कोर्ट है, जैसे आपका सुप्रीम कोर्ट हो गया, हाई कोर्ट हो गया, इनके द्वारा किसी लोअर कोर्ट यानी कि जो निचली अदालत है या जो ट्रिब्यूनल है, जो न्यायाधिकरण के रूप में जो काम करते हैं, ट्रिब्यूनल के रूप में जो काम करते हैं, ठीक है, तो इनके अगेंस्ट इशू किया जा सकता है, यानी हायर कोर्ट, लोअर कोर्ट या ट्रिब्यूनल को जारी करता है, ठीक है। याद रखिएगा Prohibition जो है ये सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल, यानी कि न्यायिक और अर्ध न्यायिक जो अथॉरिटीज होते हैं उन्हीं के खिलाफ जारी किया जा सकता है, अदरवाइज ये किसी और के खिलाफ जारी नहीं किया जा सकता है। अब क्वेश्चन ये है कि जारी क्यों किया जाता है, यानी कि Prohibition हम जारी कब करते हैं। तो देखिए जो Prohibition होता है वो हायर कोर्ट तब जारी करता है जब लोअर कोर्ट या जो क्वासी जुडिशियल जो अथॉरिटीज़ हैं या जुडिशियल अथॉरिटीज़ हैं, जब ये अपने जुरिडिक्शन से बाहर का काम करने लगते हैं, यानी कि जो इनको नहीं करना है, यानी कि अगर मान लीजिए जो इनके जुरिडिक्शन में जो चीज़ नहीं आता है, उस जुरिडिक्शन का मतलब इनका जो काम नहीं है, इनका जो ड्यूटी नहीं है, उस ड्यूटी या उस काम को जब ये परफॉर्म करते हैं, यानी कि अपने जुरिडिक्शन से बाहर के केसेस मान लीजिए अगर ये सुनना शुरू कर दें, तो जो हायर कोर्ट है वो रिट जो है, Prohibition जो रिट है, ये जारी करती है लोअर कोर्ट को। फॉर एग्जांपल ये समझ लीजिए कि जैसे रिट जारी करना जो हम लोग आर्टिकल 32 और आर्टिकल 226 के अंतर्गत आता है, ये रिट जारी करने का जो मतलब जो राइट है, जो अधिकार है, वो सुप्रीम कोर्ट के पास और हाई हाई कोर्ट के पास है। लेकिन जो आर्टिकल 32 में ये कहा गया है कि जो लोअर कोर्ट है उनको भी रिट जारी करने का अधिकार दिया जा सकता है, हमारी संसद कानून बना के उनको दे सकती है, लेकिन अभी तक किसी भी लोअर कोर्ट को ऐसा अधिकार नहीं दिया गया है। तो अब ये जो जुरिडिक्शन है, यानी कि रिट जारी करना, ये लोअर कोर्ट के जुरिडिक्शन से बाहर का है।
और अगर लोअर कोर्ट ने ऐसा कोई भी आदेश पारित किया है तो जो हायर कोर्ट है वो ये रिट जारी करके, यानी कि Prohibition वाला जो रिट जारी करके उसे रोक देंगे। ठीक है, यानी कि Prohibition तब जारी किया जाता है जब कोई भी केस प्रोसीड हो, यानी कि जब प्रोसीडिंग को रोकने के लिए जारी किया जाता है, यानी कि जो चीज़ चल, कार्यवाही अगर चल रही है तो उसको रोकने के लिए आपका जो ये रिट है, Prohibition जो है, ये जारी किया जाता है। ठीक है, अब ये Prohibition जो है ये जारी किसके खिलाफ नहीं किया जाता है? तो ये जारी नहीं किया जाता है अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है, अगर कोई लेजिस्लेटिव बॉडी है, प्राइवेट इंडिविजुअल्स या बॉडीज, इनके खिलाफ ये जारी नहीं किया जाएगा। ठीक है, यानी कि administrative authorities, legislative bodies, private या इंडिविजुअल्स, कोई भी ऐसे लोग हैं, इनके खिलाफ Prohibition जो रिट है ये जारी नहीं किया जा सकता। अब अगला है आपका सर्सररी यानी कि उत्प्रेषण। इसका मतलब है टू बी सर्टिफाइड या टू बी इन्फॉर्म। ठीक है, सूचना देना या प्रमाणित करना। ठीक है, अब सेम सर्सररी भी जो आपका है, उत्प्रेषण जो भी है, ये भी आपका तभी जारी करते हैं हायर कोर्ट लोअर कोर्ट को या ट्रिब्यूनल को, जब लोअर कोर्ट या ट्रिब्यूनल अपने जुरिडिक्शन से बाहर का अगर कोई काम करना शुरू कर दे, यानी कि जो उनके न्याय क्षेत्र से में ना आता हो, उनके जुरिडिक्शन के अंतर न, अंतर्गत ना आता हो, अगर ऐसे चीज़ों का अगर वो सुनवाई करना शुरू कर दें, अगर ऐसा वो कोई काम करना शुरू कर दें, तो जो हायर कोर्ट है वो ये जारी करेगा सर्सररी यानी कि उत्प्रेषण वाला जो रिट है ये जारी करेगा। एग्जाम्पल हमने जो आपका Prohibition के समय जो समझाया था, Prohibition के टाइम, वही सेम एग्जाम्पल इसमें भी है। अब बात ये आता है कि Prohibition और सर्सररी के बीच में डिफरेंस क्या है। तो उत्प्रेषण जो आपका है ये जारी किया जाता है to quash the order, quash the order, यानी कि Prohibition तब जारी किया जाएगा जब वो कार्य जारी हो। ठीक है, यानी कि अगर कोई केस प्रोसीडिंग पे है तब हम वहां पे Prohibition जारी करेंगे, यानी कि उसको रोक देंगे। लेकिन अगर वो केस प्रोसीड मतलब खत्म हो चुका है और अगर कोई ऑर्डर जारी कर दिया गया है किसी लोअर कोर्ट के द्वारा, तब हम सर्सररी वाला जो रिट है, उत्प्रेषण जो है, ये जारी करेंगे उसको क्वैश करने के लिए, उसे खत्म करने के लिए। ठीक है, वो उसके बाद सब कुछ वही सेम है, against judicial and quasi judicial, ये सिर्फ न्यायिक और अर्धन्यायिक के अंतर्गत जो चीज़ें आती हैं उन्हीं के खिलाफ जारी किया जा सकता है। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ एक तो ये है कि ये क्वेश करने के लिए, यानी कि जब ऑर्डर जारी हो जाता है उसके बाद ये जारी किया जाता है। प्रोसीडिंग के समय हम लोग Prohibition जारी करेंगे, लेकिन जब ऑर्डर जारी हो जाएगा तब हम लोग सर्सररी यानी कि उत्प्रेषण रिट जारी करेंगे। दूसरा अंतर ये है कि ये जो आपका है एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज के अगेंस्ट Prohibition जो रिट है वो जारी नहीं किया जा सकता। बट ये पहले जो था 1991 के पहले, ये सिर्फ और सिर्फ जुडिशियल एंड क्वासी जुडिशियल जो एक्टिविटीज, मतलब जो ये क्षेत्र के जो अंतर्गत जो आते थे, सिर्फ उन्हीं के खिलाफ ये रिट जारी होता था। लेकिन 1991 में सुप्रीम कोर्ट के एक जजमेंट में ये कहा गया कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज अगर किसी फंडामेंटल राइट को, फंडामेंटल जो हमारे मौलिक अधिकार हैं, अगर उसके अंतर्गत अगर कोई कार्यवाही करते हैं, अगर वो क्षेत्र अगर उनके अंतर्गत आता है तो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज के अगेंस्ट भी हम ये रिट जारी कर सकते हैं। सेर्सररी जो है आपका, उत्प्रेषण जो है आपका, ये रिट जारी किया जा सकता है। तो दो इंपॉर्टेंट डिफरेंस है आपका सेर्सररी और Prohibition में। ये ऑर्डर जारी करने के बाद जारी किया जाता है, ये प्रोसीडिंग के समय जारी किया जा सक किया जाता है। ये आपका जुडिशियल और क्वासी जुडिशियल के अलावा अगर कोई एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटीज है जो फंडामेंटल राइट, जो हमारे मूल अधिकार हैं, जो हमारे मौलिक अधिकार हैं, अगर वो उस अथॉरिटी के अंतर्गत अगर मान लीजिए इफेक्ट करते हैं, प्रभावित करते हैं, तो फिर हम ये रिट जो है उनके अगेंस्ट भी जारी कर सकते हैं। जो आर्टिकल 32 के बारे में जो आपके पांच जो रिट हैं उसके बारे में हम लोग बात कर रहे थे। इसके पहले की जो भी आपकी जो रिट है, चाहे वो मैंडमस हो, क्यों सॉरी Prohibition हो, सेर्सररी हो और आपके हेबस कॉर्पस हो, इस पर हमने बात कर ली है। आज हम लोग जो पांचवा रिट है Quo warranto, अधिकार परीक्षा, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे, अधिकार परीक्षा, ठीक है। देखिए इसका जो लिटरली जो मीनिंग होता है, इसका मतलब होता है बाय what authority, किस प्राधिकार से, या और वारंट यानी कि किस हैसियत से। मतलब इसका देखिए सीधा सीधा कहने का मतलब होता है ये आपका कोर्ट के द्वारा किसी उस पर्सन को जारी किया जाता है जो किसी पब्लिक ऑफिस, यानी कि कोई अगर सार्वजनिक पद है, पब्लिक ऑफिस है, सार्वजनिक पद है, उसको किस है, मतलब कि किस अधिकार से उसको ग्रहण किया है, ठीक है। अगर किसी ने किसी गलत तरीके से अगर कोई सार्वजनिक पद को अगर ग्रहण किया है तो कोर्ट उससे पूछेगी कि आप इस पद के लिए एलिजिबल हैं या नहीं, यानी कि आपकी एलिजिबिलिटी है कि नहीं। अगर वो पर्सन अगर उस पद के लिए, उस पोस्ट के लिए, उस ऑफिस के लिए अगर एलिजिबल नहीं होगा तो फिर उसे अपना वो पोस्ट या पद त्यागना पड़ेगा। तो ये आपका जो रिट है Quo warranto, ये इसलिए लाया गया कि कोई भी आदमी गलत तरीके से किसी भी जो भी आपके पब्लिक ऑफिसेज हैं, यानी कि जो आपके सार्वजनिक जो पद हैं, उस पर गलत तरीके से उसको ग्रहण न कर सके, ठीक है? तो उसे रोकने के लिए आपका जो ये रिट है, पांचवा जो रिट है क्यू वारंटो, इसे शामिल किया गया हमारे fundamental right article 32 clause 2 में, ठीक है? तो it is issue by the court to inquire into the legality of a claim of a person to a public office, ठीक है? तो कोर्ट उससे फिर पूछेगी कि आप ये जो पोस्ट है, इसको जो पद आपने धारण किया है, ये मतलब लीगल तरीके से है इलीगल तरीके से है, तो उसको मतलब जो भी पोस्ट धारण किया है फिर वो उसको बताएगा, ठीक है? अब देखिए ये जो क्यू warranto है ये जारी किया जाता है अगर कोई पब्लिक ऑफिस है, कोई पब्लिक पोस्ट है, अगर वो सांविधिक है या अगर वो संवैधानिक है, यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल है, ठीक है? अगर वो संवैधानिक पोस्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है, या वो स्टेच्यूट यानी कि सांविधिक पद है, तब ये आपका जो रिट रिट है क्यू warranto ये जारी किया जा सकता है। लेकिन अगर कोई मिनिस्ट्रियल पोस्ट हो, अगर कोई मिनिस्ट्रियल पोस्ट हो या अगर कोई प्राइवेट पोस्ट हो, अगर कोई प्राइवेट पोस्ट या मिनिस्ट्रियल पोस्ट है, तब आपका जो क्यू warranto जो रिट है ये सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जिसे जारी नहीं कर सकते। तो सिर्फ और ये तभी जारी किया जाएगा जब अगर ये संवैधानिक यानी कि स्टेचुएटरी अगर लॉ है या अगर वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है के अकॉर्डिंग कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट या फिर अगर वो सांविधिक विधि के अनुसार अगर उस पद का सृजन किया गया है या संवैधानिक पोस्ट है, तभी ये जो आपका रिट है क्यू warranto ये जारी किया जा सकता है। अगर वो मिनिस्ट्रियल पोस्ट है या अगर वो प्राइवेट पोस्ट है तो ये रिट जो आपका पांचवा रिट है ये जारी नहीं किया जा सकता, ठीक है। अब इसके पहले हमने जब चार जो रिट पढ़े थे तो उस चारों रिट में हमने ये बात की थी कि वो जो आपके ये अधिकार दिए गए हैं, जो पांच रिट हैं, अगर किसी के भी फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहे हैं तो वो कोर्ट के पास जाएगा और कोर्ट से कहेगा कि हमारे ये प्रॉब्लम है, तो कोर्ट उसको रेमेडी मतलब उसको देने के लिए ये रिट जारी करेगी। तो कोर्ट के पास कौन जा सकता है? तो उन चारों में जो अग्रीव्ड पर्सन है, जो अग्रीव्ड पर्सन है यानी कि जो पीड़ित व्यक्ति है, वो कोर्ट में जाएगा कि हमें ये दिक्कत हो रही है। लेकिन जो क्यू warranto है, जो पांचवा रिट है, ये अग्रीव्ड पर्सन के अलावा कोई भी व्यक्ति, इंटरेस्टेड पर्सन, कोई भी व्यक्ति अग्रीव्ड पर्सन के अलावा कोई भी व्यक्ति इस रिट के लिए कोर्ट के पास जा सकता है। ये इंपॉर्टेंट चीज होगी, ठीक है। तो ये आपका हो गया क्यू warranto पांचवा रिट। इसके बाद कल हम लोग बात करेंगे आर्टिकल 33, 34 और 35 पे, ठीक है। Thank you, जय हिंद।